Hey guys welcome back. आज मैं आपके साथ शेयर करने वाली हूँ एक इंस्टेंट और सिंपल पास्ता की recipe which is macaroni pasta in mayonnaise sauce. तो आइए इसे बनाते हैं। इसे बनाने के लिए सबसे पहले आप बॉइलिंग वाटर में मैकरोनीज़ को ऐड कर दीजिए और इसे कुछ चार से पाँच मिनट के लिए पका लीजिए और उसे ड्रेन कर कर साइड में रख लीजिए। अब एक पैन में ऑयल गरम कीजिए और उसमें फाइनली चॉप लहसुन ऐड करिए। उसके बाद आप इसमें स्लाइस्ड अनियन ऐड करेंगे और इन दोनों को कुछ दो तीन मिनट के लिए पकाएँगे, जिससे इनका कच्चापन निकल जाएगा। दो तीन मिनट सौटे करने के बाद अब आप इसमें ऐड करिए American sweet corn. Sweet corn डालने के बाद अगेन आपको इसे कुछ एक दो मिनट के लिए सौटे करना होगा। अब हम इसमें ऐड करेंगे मैकरोनीज़। आप इसे दो तीन टेबलस्पून पास्ता वाटर के साथ ही ऐड करिए, इससे इसमें एक ड्राइनेस नहीं आएगी। अब इसमें हम ऐड करने वाले हैं दो तीन टेबलस्पून Mayonnaise Sauce. इसकी क्वांटिटी आप अपने अकॉर्डिंगली चेंज कर सकते हैं। अगर आप ज़्यादा क्रीमी चाहते हैं तो इसमें ज़्यादा मेयोनीज़ ऐड कर सकते हैं। और उसके बाद हम इसे देंगे एक अच्छा सा मिक्स। और उसके बाद अब आपको इसमें ऐड करना है सीजनिंग। तो सीजनिंग के लिए आप इस पर डालिए पिंच ऑफ सॉल्ट, क्योंकि हमने मेयोनीज़ ऐड किया है जिसमें ऑलरेडी सॉल्ट होता है, तो उसके अकॉर्डिंगली आप इसमें सॉल्ट डालिए। Now add oregano and chilli flakes और अब इसको एक अच्छा सा मिक्स देंगे और हमारा macaroni pasta in mayonnaise sauce बनके तैयार है। ये इंस्टेंट Pasta recipe इसलिए है क्योंकि हम इसमें ऑल पर्पस फ्लावर या मैदा का यूज़ नहीं कर रहे हैं, मेयोनीज़ का यूज़ कर रहे हैं, जिसे इसे पकाने में कम टाइम लगेगा। Now sprinkle some mozzarella cheese on it और ये आपका पास्ता तैयार है। Thanks for watching.